भारत माता के उत्तर प्रदेश के राजपाल स्रिमान राम नाईज जी उत्तर प्रदेश के यसस्वी एबम लोपृरियम मुक्हमंत्री योगी आधितेनाथ जी, केंद्र में मेरे सहयोगी, रेल मंत्री स्रिमान प्यूज गोयल जी, प्रदेश भाजपा के अध्यक्ष और संसद में मेरे सहयोगी सिमान महेंद्र पांडे जी, उत्तर प्रदेश के मंत्री परिशत के मान्य मंत्री गर्ण, यहां उपस्तित विधायक गर्ण, स्पीकर महोदय, और भारी संख्या में पधारे हुए, राय बरेली के मेरे प्यारे भाईयों और बहनों। आज मैं उस भूमी पर हूँ, जिसने आध्यात्म से लेकर स्वतंत्रता संगराम के आंदोलन और सहित्य से लेकर राजनीती तक देश के हर खेत्र में दिशा दिखाई है। ये महारुशी जमजगनी समेत अनेग रुशी मुनियों के तब की भूमी है, तो वीरा पासी, राणा बेनी मादो बख्सी के बलिदान की भी भूमी है। ये भूमी जा इसी के अपनत्व की परिया है, तो इसी भूमी में महवीर प्रसाद विवेदी जी की रतनाओने आकार लिया है। इसी भूमी पर किसान आंदोलन के प्रणेता पंडित अमोल शर्मा हुए, तो इसी भूमी ने राज नारायन जी को भी आथिरबाद दिया। महराय बरेली की इस महान और पुन्य भूमी को यहां के लोगों को आदर पुर्वक नमन करता हूँ। सात्यों गवरों में इतिहास से जुड़े इस छेत्र के विकास के पती केंद्रा और उत्तरप्रजेश की भाजपा सरकार पूरी तरह से समर्पी था है। इसी भावना के तहट थोड़ी देर पहले यहां एक हजार करोड रुपिये के प्रोजेक्स का सिलान्यास और लोकारपन किया गया है। सडक, घर, मेडिकल कॉलेज जैसी वो सारी परियोजनाएं जिनका थोड़ी देर पहले लोकारपन और सिलान्यास हुआ है। वो आप सभी के जीवन को सरल और सुगम बनाने में मदद करने वाला है। इन सभी सुविधाओं में के लिए मैं आप सबको रदय पुर्वक बहुत बहुत बधाई देता हूँ। सात्यों यहां आने से पहले मैं पासी में बनी मोडन कोच फेक्टरी में था। मैंने इस फेक्टरी में इस वर्ष बने नवसों में डिब्बे को हरी जंडी भी दिखाने का मुझा आउसर मिला। जिस गती से अब वहां काम हो रहा है वो सच मुच में बहुत ही सरानिय है। पहले की सरकारों की क्या कार्य संस्कूर्ती रही है। कैसे देश के साधनों संसाधनों के साथ अन्याय हुआ है। इसकी गवाही राय बरेली की रेल कोच फैक्टरी भी है। आप सोचिए ये फैक्टरी साल 2007 में स्विक्रुत हुई थी। मक्सद था वर्स में एक हजार नए कोच बनाना। साल 2010 में एक फैक्टरी बनकर तयार भी हो गई। लेकिन उसके बाद चार साल तक इस फैक्टरी में कपूर थला से डिब्बे लेकर के उनमें पैंच कसने और पेंट करने का काम हुआ। जो फैक्टरी नए डिब्बे बनाने के लिए थी। उसे पूरी शब्ता से कभी काम ही नहीं करने दिया गया। हालत ये थी कि साल 2014 तक यहां की सिर्फ तीन प्रतिशत मशीने ही काम कर रही थी। हमने इस्थिती को बदला हमारी सरकार आने के तीन महने के भी यहां से ऐसा कोच निकला जो पूरी तरह राय वरेली की फैक्टरी में बना हुआ था। बाजपा सरकार के प्रयास से अब सारी मशीने पूरनक शमता के साथ काम कर रही है। नई और आधुनिक मशीनों को लगाने का काम भी तेज गती से हो रहा है। इसी के नतीजा है कि पिछले वर्ष इस कोच फैक्टरी से भाईया आपका प्यार मेरे सरांखों पर आपका उत्सा भी मेरे सरांखों पर लेकिन मेरी आपसे प्रांथना है कि औरों को भी जरा सुनने दीजिए इतनी बड़ी तादाद में लोग आए हैं। आपका उत्सा आपका जोस आपका प्यार ये सम मेरे सरांखों पर अब आप अनुमती दें तो आगे बोलना शुरू करूं। आगे बोलना शुरू करूं। बोलूं। आपकी इजाज़त के मेरे कोई काम में नहीं करता। देखिए इतना प्यार इतने आशिरवाद ये मेरा सवभाग्य है। और इसके लिए मैं आपका अभारी हूँ। लेकिन मुझे इतनी बड़ी तादाग में लोग आए हैं, उनको भी कुछ बाते सुननी हैं, तो आप कुछ समय के लिए आपके इस उत्सा को, इस जोस को थोड़ा समाल के रखेंगे क्या। पका, बादा, निभाएंगे, शाबाज, राय बरेली के नौजवान बहुत अच्छे हैं। इसी के नतीजा है कि पिछले वार्स इस कोज फैक्टरी से साथ सो ग्यारा नए डब्बे बन कर निकले। अब मैं चाहूंगा कि अगले वर्स मार्क तक ये संख्या बढ़ा कर चौदा सो के पार की जाए। साथियों, इस कोज फैक्टरी के आधुनी करन का काम निरंतर जारी हैं। और अगले दो-तिन वर्ष में नए कोज बनाने की इसकी ख्षमता तीन हजार तक पहुच जाएगी। और आपको मैं ये भी बताता हूँ, हमारा प्रयास इसे पांच हजार कोज प्रती वर्ष तक ले जाने का है। इस कोज फैक्टरी के लिए अब जो काम हो रहा है वह इसे भारत की ही नहीं, ये राए बरेली की कोज मैनुफेक्टरिंग फैक्टरी दुनिया की सबसे बड़ी रेल कोज फैक्टरी बना देगा। और भाईयों बनों मैं छोटा सोचने की आदत ही नहीं रखता हूँ। बहुत जल्द इस फैक्टरी में देश भर की मेट्रों के डिब्बे बनेंगे। सेमी हाइ स्प्रीट ट्रेनों के डिब्बे बनेंगे। एल्यूमिनियम के आधुनिक और वजन में हलके और मजबुत डिब्बे भी यहीं पर बनेंगे। भाईयों और बहनों ये विस्तार सरफ यहाँ बनने वाले डिब्बों की संख्या और कोज फैक्टरी का ही नहीं है। इस विस्तार से यहाँ के लोगों के जिंद्गियों में भी एक नया विस्तार आएगा। अगर कोज फैक्टरी की शमता बढ़ेगी तो यहाँ के युवाओं के लिए हर तरह के रोजगार बढ़ेंगे। उस दिन के बारे में सोचिए जब यहाँ हर रोज दस बारा नए कोच बनने लगेंगे। इस फैक्टरी की शमता का विस्तार कामगारों, इंजीनियरों, टेक्निशनों, डिपलमा हुणलर के लिए भी रोजगार के नए आउसर लेकर के आएगा। इतना ही नहीं, राय बरेली के लगू और मद्यमुद्योकों को भी इसका लाब मिलेगा। भाई और बहनों, साल 2014 से पहले इस रेल कोज फैक्टरी के लिए राय बरेली के स्थानिय बाजारों से, स्थानिय वेपारियों से, एक करोड रुपिये से भी कम का सामान खरिदा जाता था। यह जरा चौकाने वाली जानकारी आपको दे रहा हूं, बताओं आपको, बताओं, हमारी सरकार बनने से पहले इस फैक्टरी को जो सामान लगता था, यहां लोकल लोगों से सिरफ एक करोड रुपिये का सामान खरिदा जाता था। वही जरा सुनिए, वही बाजपा का सरकार बनने के बाद इस वर्स अब तक सबासो करोड रुपिये का सामान रेल को फैक्टरी के लिए यहां के स्थानिये व्यपारियों से खरीच चुकी है। अब जब फैक्टरी का विस्तार होगा तो खरीत का भी आंकड़ा और बढ़ेगा। मुझे बताया गया है कि अब रेल मंत्राले और यूपी सरकार मिलकर यहां एक रेल इंडिस्ट्रियल पार्क भी बनाने जा रहे हैं। इस इंडिस्ट्रियल पार्क के माध्यम से रेल फैक्टरी को सामान की सप्लाई होगी और इसका सीधा फाइदा यहां के लगू और बद्यंबर के उद्योगों को मिलेगा। साथियों, आज एक और तथ्य मैं राय बरेल के लोगों के सामने रखना चाहता हूँ। जब पहले की सरकार ने यहां पर रेल कोच फैक्टरी का निर्मान किया, ताई किया था, तो ये भी ताई हुआ था कि पांच हजार कर्मचारियों की नियूक्ति की जाएगी। ये पिछले वाली सरकार ने ताई किया था, और गोचना की थी, मालाय पहनी थी, जिंदाबाद के नारे भी लग चुके थे, लेकिन आप ये जानकर हैरान ढह जाएंगे, कि स्विक्रुती इसके आधे पदो को ही दी गई। गोचना 5000 की और स्विक्रुती उसके आधे की। इतना ही नहीं। 2014 में हमारी सरकार में आने के बाद हमने ये भी देखा कि यहां की कोच फैक्टरी में एक भी नई नियुक्ती नहीं हुई थी। आपको क्या क्या बताया गया था और आपने में कैसे कैसे जैकार कर दिया था। एक को भी नहीं मिला था। जो कर्मचारी यहां काम कर रहे थे वो कपूर्थला से लाए गये थे। अब आज की स्थिती ये है कि लगभग 2000 नए कर्मचारियों को हमारी सरकार ने नियुक्त कर दिया है। इतना ही नहीं अस्थाई कर्मचारियों की संख्या भी जहां वर्थ 2014 में सिर्फ 200 थी। अब आज ये बढ़कर लगभग 1500 हो चुकी है। आज मुझे ये कहते हुए गर्व हो रहा है, गर्व का एसास हो रहा है कि आने वाले समय में राइबरेली, रेल, कोच, निर्मार के मामले में एक ग्लोबल हब बनने वाला है। साथियों, कनेक्टिविटी को सुद्रड करने के लिए, देश के लोगों की सुविधाएं बढ़ाने के लिए, रेलवे के अलावा, हाईवे, एरवे, बोटरवे और आईवे हर शेत्र पर तेज गती से काम किया जा रहा है। यूपी में नदियों पर बन रहे वाटर वे हो, आदुनिक एक्स्प्रेस वे हो, या फिर गाउं की सड़के जीविन को आसान बनाने के लिए दिन रात काम किया जा रहा है। इसी मिशन के तहट राय बरेले में भी हर शेत्र में काम तेज गती से आगे बढ़ रहा है। थोड़ी देर पहले ही साड़े पांसो करोड रुपे की लागत से बने जिस राष्ट्रिय राजमार का लोकारपन किया है, उससे राय बरेली लाल गंज से फतेपूर होता हुआ, सीधा बांदा तक जूड जाएगा। करीब सबासो किलोमिटर के इस राजमार से चित्रकूर दाम पहुंचने में भी सुविधा होगी। साथियों, इन्फा स्ट्रक्चर का स्वास्त ठीक करने के साथ साथ सरकार नागरीकों का स्वास्त भी आप सभी को देश के जन जन को सस्ती और उत्तम स्वास्त सेवाय देने के लिए भी प्रतिबद्ध है। राय बरेली खुद भी स्वस्त रहे और पूरे छेत्र को स्वस्त रखे। इसके लिए यहाँ पर बन रहे एम्स के काम को और गती दी गई है। आज यहाँ सवाच चार सो करोड रुपिय से जादा की लागत से बनने वाले मेडिकल कालेज, अस्पताल और होस्टेल का लोकारपन और सिलान्यास किया गया है। मुंसी गंज में बनने वाला ये मेडिकल कालेज और अस्पताल यहाँ के एम्स का ही हिस्सा है, इसका लागत पूरे राइबरेली और आसपास के दूसरे जिलों को होने वाला है। सरकार स्वास्थ के साथ साथ गर देने के भी चिंता कर रही है। केंद्र सरकार साल 2022 तक देश के हर गरिप परिवार को पक्की छत देने का प्रयास कर रही है। इसके लिए प्रधान मंत्री आवास योजना के तहट अब तक देश में सबा करोड से जादा गरों का निर्मान पूरा किया जा चुका है। जिनको गर मिलना वाला उनको चावी दे दी गई हैं और ये जो दिवाली गई उन्होंने अपने नए गर में दिवाली भी मनाई है। राय परेली मैं भी जैसा भी योगी जी ने बताया अब तक 23,000 से भी जादा गरों की चावी मेरे गरीब परिवारों को भाई बेहनों को दी जा चुकी है। थोड़ी दिल पहले ही 500 और नए गर बनाने की शुरुआत भी की गई है। ये जो गर बन रहे हैं ये पहले की तरह सिर्प चार दिवारे नहीं हैं। हमारा प्रयास है कि हम जो घर बना के दे उसमें नल भी हो और नल में जल भी हो। बिजली का कनेक्शन भी हो, गेस का कनेक्शन भी हो और इजदगर साउचाले तो जरूर हो। भाईयों और बहनों, देश के इतिहास में आज का दिन एक और बज़े से भी बहुत विशेश है। 1971 में आज के ही दिन भारत की बीज सेना ने आतंक, अत्याचार और अराजक्ता की प्रतिक शक्तियों को धूल चटाई थी। इस युद्ध का हिस्सा रहे, देश भर के सभी सैनिकों को मैं नमन करता हूँ। जो सैनिक युद्ध में सामीर हुए, शहीद हुए, जिसमें उत्तर प्रदेश के भी अनेक बीर सपूत थे। उनको भी मैं एक सो तीस करोड देश वास्यों की तरफ से स्रद्धा सुमन अर्पित करता हूँ। सेना के सौरिय, समर्प्रण के प्रति, दिसंबर के सर्द मौसम में भी सरहत परतैनात, अपने प्रहरियों का गौरावगार्ण करने के लिए, आप सभी दोनों हाथ उठा कर, मुठ्टी भीच कर, मेरे साथ उन वीर जमानों के लिए बोलिये, भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की, सोचिये, जिस भारत मा की जय के नारे पर आपको गवरव होता है, कुछ लोगों को इससे भी सर्मिंदा होते देखा गया है, ये किस तरह के लोग हैं, जिने भारत माता की, जय गोश से दिक्कत है, जिने देश की परवा नहीं है, साथियों, मोदी को उन्हें गाली देनी है, मैं जानता हूँ, मोदी पर वो किसी भी तरह एक दाग लगा देना चाहते हैं, ये भी जानता हूँ, लेकिन जानना चाहता हूँ, कि इसके लिए देश को ताग पर क्यों रख दिया गया है, क्यों देश की सुरक्षा से खिलवार किया जा रहा है, भाई और बेनों, आज देश के सामने दो पक्ष है, एक एक पक्ष सत्य का है, सुरक्षा का है, सरकार का है, जो हर तरह से कोशिश कर रही है, कि हमारी सेना की ताकत बड़े है, दूसरा पक्ष उन ताकतों का है, जो किसी भी कीमत पर देश को कमजोर करना चाहता है, आप मुझे बताईए भाईयो, हमारे देश की सेना ताकत बर होनी चाहिए अगे नहीं होनी चाहिए, सेना के हाथ में आधुनी का हतियार होने चाहिए अगे नहीं होने चाहिए, आज देश ये देख रहा है कि कॉंग्रेस उन ताकतों के साथ खड़ी है हमारे विरोधी उन ताकतों के साथ खड़े हैं जो हमारी सेनाओं को मजबूत नहीं होना देना चाहते हैं ऐसे लोगों की कोशिसों को किन किन देशों से समर्शन मिल रहा है ये भी देश देख रहा है क्या करण है कि हाँ ऐसी भासा कुछ नेता बोल रहे हैं तालिया पाकिस्तान में बजाई जा रही है ऐसा क्यों हो रहा है साथियों राम चरित मानस में एक चौपाई है साथियों राम चरित मानस में एक चौपाई है गो स्वामित तुलसिदाजी ने लिखा है कि भगवान राम किसी का व्यक्तित्व समझाते हुए कहते हैं जुठाई लेना जुठाई देना जुठाई भोजन जुठ चबेना एनि कुछ लोग जुठी स्विकार करते हैं जुठी दुसरों को देते हैं जुठ का ही भोजन करते हैं और जुठी चबाते रहते हैं कुछ लोगों ने इनी पंक्तियों को अपने जीवन का मूल मंत्र बना दिया है और इसलिए ऐसे लोगों के लिए देश का रक्षा मंत्राले भी जूठा है देश की रक्षा मंत्री भी जूठी है भारतिय वेना वायुसेना के अपसर भी जूठे हैं फ्रांस की सरकार भी जूठी है अब तो उन्हें देश की सर्वच्च अदालत भी जूठी लगने लगी है लेकिन साथियों लेकिन साथियों सच को स्रुंगार की जरुरत होती नहीं है और जूठ चाहे जितना भी बोला जाए उसमें जान नहीं होती है लेकिन हमारे हाँ बहुत बड़ी बात कही गई है कि जयेत सत्य ने चानुतम यानि जूठ बोलने की प्रवुत्ति पर सत्यवादिता से ही विजय प्राप्त होती है मैं देश वासियों से स्पस्त कहना चाहता हूँ कि कॉंग्रेस सरकारों का इतिहास सेनाओं के प्रती कॉंग्रेस का रविया क्या रहा ये देश कभी उनको माप नहीं करेगा देश कभी उसे भूलेगा नहीं साथियों करगिल युद्ध के बात हमारी बायू सेना ने आधुनिक मिमानों की जरुवत बताई थी करगिल के लगाई के बात अटल जी की सरकार के बात कॉंग्रेस ने दस साल देश पर राज किया लेकिन बायू सेगना को मजबूत नहीं होने दिया आखिर क्यों किसके दबाव में बायू और बहनो रक्षा सौदों के मामले में कॉंग्रेस का इतिहास बोफोर्स गोटाने वाले क्वात्रोची मामा का रहा है कॉंग्रेस सरकार के समय में हुए हेलिकॉप्टर गोटाने के आरोपी एक और अंकल क्रिश्चन मिशेल को पकड़ कर कुछ दिन पहले ही भारत लाया गया है और हम सभी ने ये भी देखा है कि कैसे इस आरोपी को बचाने के लिए कॉंग्रेस ने तूरंद अपना वकिल अदालत में बेज दिया मैं कॉंग्रेस से जानना चाहता हूँ कि क्या वो इसलिए भड़की हुई है जूट पर जूट बोल रही है क्योंकि भाजपा सरकार जो रक्षा सोदे कर रही है उसमें कोई क्वात्रोची मामा नहीं है कोई क्रिश्चन मिशेल अंकल नहीं है क्या इसलिए वो आप नयाए पाली कापर अविस्वास का माहोल पैदा करने में जूट गई है का को ही कटगरे में खड़ा करने में वो बराबर लगे हुए है भाई और भेनों हमारे लिए हमेशा दल से बड़ा देश है और जीवन परियांद आने वाली पीडियों तक हमारा यही मंत्र रहेगा दल से बड़ा देश है आज मैं देश को कहना चाहता हूँ कि जब देश की सुरक्षा की बात हो सेना की जरुरतों की बात हो सैनिकों के सम्मान की बात हो केंद्र की भाजपा नेत्रुत्व वाली एंडिये सरकार सिर्फ एक ही बात का ध्यान रखती है राश्ट्रहीत देश हीत जन हीत यही हमारी परवरिस है यही हमारी सरकार के संस्कार है हम पूरा प्रयास कर रहे हैं कि भारत की सेनाए किसी से कम न हो हमारे लिए जान की बाजी लगाने वाले सैनिकों को कभी दिक्कत न हो आखिर मैं उस मा के प्रती भी तो जबाब दे हूँ जो अपना बेटा सिमा पर भेजती है मैं उस बहन के प्रती भी तो जबाब दे हूँ जिसने अपना भाई बॉर्डर पर भेजा है जो परिवार जो बच्चे अपने पापा का इंतरजार कर रहे हैं उनके प्रति भी तो मेरी जवाब दे ही है जब तक हमारी सरकार है जब तक मैं हूँ सरकार ऐसे लाखो करोडो परिवारों के प्रति जवाब दे होगी एक परिवार के प्रति नहीं इसके लिए कड़े से कड़े फैसले लेना हो हमारे कदम कभी पीछे नहीं हटेंगे भाईयों और भहनों हमारे जवानों की सुरक्षा के प्रती कॉंग्रेस का रवया क्या रहा ये मैं देश को फिर याद दिलाना चाहता साल दोहजार नव में भार्त की सेना ने एक लाग छाशी हजार बुलेट प्रूप जैकेट की मांग की थी 2009 से लेकर के 2014 तक पांच साल बिद गए लेकिन सेना के लिए बुलेट प्रूप जैकेट नहीं खरी दी गई केंद्र में हमारी सरकार बनने के बार 2016 में हमने सेना के लिए पचास हजार बुलेट प्रूप जैकेट खरीद करके उनको सुप्रूप कर दिये मैं देश को ये भी जानकारी देना चाहता हूं इस साल अप्रिल में पूरी एक लाग छैसी हजार बुलेट प्रूप जैकेट का ओडर दिया जा चुका है ये जैकेट बारत की ही एक कंपनी बना रही है भाईयों और बहनों कॉंग्रेस के पापों के बारे में बताने के लिए इतना कुछ है कि बोलते बोलते शायद सप्ताप के सप्ताह निकल जाए आज मैं देश को ये भी जानकारी देना चाहता हूँ अगर 2014 के बाद भी देश में कॉंग्रेस की सरकार बनती तो हमारा गवरो देश का गवरो तेजस लड़ा को विमान हमेशा हमेशा के लिए डिब्मे में बंद कर दिया जाता कोई पूछने वाला नहीं होता कॉंग्रेस सरकार के समाएं तेजस के निर्मान से जुड़ी हर चीज को कमजोर करने का प्रयास यूपिये सरकार में हुआ यह प्रोजेक पहले ही बरसों से अठका हुआ था लेकिन कॉंग्रेस सरकारों के दौरान इसे तेज करने की कोई कोशिश नहीं हुई भारत्यपा और एंडिये की सरकार आने के बाद हमने जुलाई 2016 में यह फैसना लिया कि तेजस को 45 स्कॉंटरन में शामिल किया जाएगा हमारी सरकार ने 83 नए तेजस विमान खरीज जाने खरीजे जाने का प्रस्ताव स्विकृत्ती दे दी इतना ही नहीं तेजस विमान बनाने के हाल HAL की ख्षमता को दो गुना करने के लिए पिछले साल 1400 करोड रुपिय की भी मंजुरी दी गई भाई यो और बहनों स्वतंत्रता के बाद से ही कॉंग्रेस का ये तरीका रहा है कॉंग्रेस सरकार के द्वारा किये गए हर रक्षा सोदे में कोईने कोई विदेशी मामा कोई विदेशी अंकर कोई चाचा कोई भतीजा कोई ने कोई तो निकल आता है और इसलिए जब पारदर्शिता और इमानदारी से सौधे होते हैं तो कॉंग्रेस बॉखला जाती है एक तायर रण दिती के तहट सेना पर ही धावा बोल देती है सेना को कमजोर करने का प्रयास करने लगती है साथियों सेनाओं की मान मर्यादा वैसे भी कॉंग्रेस और उनके चेले चपाटों की कल्पना से परे है जिस पार्टी के लोग हमारे सेना द्रश को गुंदा कहते हो और गुंदा कहने वाले को जहां पार्टी में उचे पद पर बिठाये जाता हो ऐसे लोगों से और क्या उम्मिद रखी जा सकती है जिस पार्टी के लोग सर्जिकल स्ट्राइक पर सवाल उठाते हो अपनी सेना से जादा दुश्मनों के दावों पर जादा बरोसा रखते हो उससे क्या उमिद क्याज की जा सकती है जिस पार्टी के लोग मामुली रखम सिरफ पांसो करोड रुपिय रख करके फोज की आँख में धूल जोंकने का हीन प्रयास करते हो और पांसो करोड रुपिय में बन रेंग बन पेंशन का जूठा दिलासा दे करके फुल मालाई पहनने लग जाते हो ऐसे लोगों से क्या उमिद की जा सकती है बन रेंग बन पेंशन का विशे भी तो 40 साल से लटका हुआ था इसे भी हमारी सरकार ने पुरा किया लिकों को फोजियों को मिल भी चुकी है साथ्यों कॉंग्रेस के राज में न जवान की परवा की जाती है न किसान की परवा की जाती है जवानों के बात अब मैं विस्तार से किसानों की बी बात करूँगा सत्तर सान में पहली बार देश की किसी सरकार ने किसानों की आय बढ़ाने के बारे में सोचा तो वो हमारी सरकार है एंडिये की सरकार कि किसानों की एक-एक परहशानी समझकर बविषकी ज़रूरतों को समझ कर बीज से लेकर के बाजार तक हमारी सरकार ने नीतियां बनाई और उन्हें लागू कर रही है हम बहुत इमानदारी से बहुत परिश्रम से किसानों को खेती से जुड़े संकटों से बहार निकालने का प्रयास कर रहे हैं लेकिन देश के किसानों को कॉंग्रेस का इतिहास उसकी नीतियां उसकी सचाई उसकी दोखागड़ी कभी भी नहीं भुलनी चाहिए कॉंग्रेस के पास इस बात का क्या जवाब है कि जब वो दस साल तक सप्ता में रही तो क्या उसने स्वामिनाधन कमिटी की रिपोर्ट को लागू क्यों नहीं किया आखिर किसका दबाव था क्यों उसने MSP जैसे अहम विशे को जमीन के बीतर ही गाड़ दिया था इस बात का जवाब कॉंग्रेस कभी नहीं देगी और नहीं उसका बनाया इको सिश्टीम उससे कभी जवाब मांगेगा लेकिन भाई और बेहनों केंदर की NDA सरकार ने किसानों की आई बढ़ाने के लिए MSP पर स्वामिनाधन कमेटी के रिपोर्ट को लागू किया खरीप और रभी की 22 फसलों पर आज MSP को सुनिश्चित किया गया है कॉंगरेज का इको सिश्टीम आपको कभी ये नहीं बताएगा कि सिर्फ इस एक फैसले से और ये बहुत महत्वपूर बात है सिर्फ इस एक फैसले से हमारे देश के किसानों को साथ हजार करोड रुपिय से ज़्यादा मिलना तय हुआ है साथ हजार करोड रुपिय का फायदा भाई और बहनों मैं कॉंगरेज से ये भी जानना चाहता हूं कि आखिर वो किसका दवाव था जो वो यूरिया की सत्प्रतिशद नीम कोटिंग कर्ज के फैसले से भागती रही हमारा देश का किसान यूरिया के अभाव में लाठिया खाता था कॉंग्रेज की सरकार उसका तमासा देखती रही साथ क्यों मैं देश को फिर याद दिलाना चाहता हूं कि यही कॉंग्रेज सरकार थी जब किसानों से फसल विमा के लिए 15 प्रतिशद से जादा प्रिमियम लिया जाता था विमा की रासी में भी कैपिंग होती थी 30 प्रतिशद फसल का नुक्सान हुआ है या 40 प्रतिशद का इसी में भी बड़े-बड़े गोटा लेके खेल खेले जाते थे प्रधान मंत्री फसल विमा योजना लाकर हमारी सरकार ने किसानों की इन सारी समच्चाओं को दूर किया आज अलग-अलग फसलों पर सिर्फ देड़ प्रतिशद से लेकर पांच प्रतिशद तक का प्रिमियम किसानों से लिया जाता है सो रुपिय में सिर्फ देड रुपिया जादा से जादा पांच रुपिया अगर मैं पिछले दो वर्ष का अंकड़ा दू तो किसानों से प्रिमियम के रुप में आठ हजार करोड रुपिया लिये गए पूरे देश में पूरे देश में आठ हजार करोड लेकिन आपदा के बाद फसल खराब होने के बाद किसानों को 33,000 करोड रुपिय से जादा की मदद उससे मिली आठ हजार के सामने 33,000 करोड किसान के पास गया यानि जितना किसानों से लिया उससे चार गुना से ज़्यादा वापस किया गया साथियों बीते कुछ समय से कर्ज माफी को लेकर भी कॉंग्रेट बड़ी-बड़ी बाते कर रही है लेकिन ये भी सिर्फ दोखा है जूट है करनाटक में कॉंग्रेट ने किसानों से कर्ज माफी का वादा किया था सिर्फ दस दिन की बात कही गई थी लेकिन आज छे महिने बात सच्चा ही कुछ और है अभी दो-तिन दिन पहले ही अख़बारों ने विस्तार से रिपोर्ट छापी है कि करनाटक में छे महिने में एक हजार किसानों को भी कर्ज माफ नहीं हुआ है सोचिए एक हजार को भी नहीं सैंकडों किसानों के खिलाप अदालतों ने कारवाई शुरू कर दी है उनके खिलाप गिरबतारी का वारन डिकल रहा है कॉंग्रेस पूरी ताकत लगा रही है कि ये सच्चाई दब जाएं छिप जाएं देश के किसानों के सामने ना आएं लेकिन किसानों से की जा रही है दोखागड़ी उन्हें हमेशा हमेशा के लिए बरबाद कर देने वाली है कॉंग्रेस की साजीश को बीजेपी सरकार घर घर जाकर के पहुंचाएगी साथियों याद करिए दोहजार आठ में भी कॉंग्रेस ने देश बर के किसानों को ऐसी ही कर्ज माफी का बादा किया था तब देश के किसानों पर छे लाग करोड रुपिय से जादा का कर्ज था लेकिन कॉंग्रेस सरकार ने कर्ज माफी की कितनी की छे लाग करोड का कर्ज और किया कितना सिरफ साथ हजार करोड कहां छे लाग करोड और कहां साथ हजार करोड कितना बड़ा धोका इतना ही नहीं कर्ज माफी की आड में ऐसे 35 लाख लोग करीब करीब वो निकल आये जो कर्ज माफ कर दिया गया लेकिन वे कर्ज माफी के हक्तार ही नहीं थे पिछले दर्वाजे से रुपिय मार गए भाई और बहनों खेती किसानी से जुड़ा कोई भी सेक्टर हो कॉंग्रेस ने उसे मजबूत करने की और कभी भी ध्यान नहीं दिया फूर्ड प्रोसेसिंग हो बीच की क्वालिटी में सुधार हो एगरिकल्चर रिसर्च हो खेती से आए बढ़ाने वाले अन्य साधन हो सिंचाई की ववस्ता हो जितना प्रोचाहान इने सरकार से मिलने चाहिए था वो कॉंग्रेस ने कभी नहीं दिया आज सैंक्डो नए क्रिसी विज्ञान के इंद्र खोलकर 17 करोड से ज़्यादा सोईल हेल काड़ देकर फूर्ड प्रोसेसिंग में 100 प्रतिशत FDI करके देजबर में सैंक्डो नए स्टोर हाउसेज खोलकर पूरी सप्लाई चेन को मजबूत करके किसानों का खर्च कम करने और फवसल की उचित किमत दिलाने का प्रयास किया जा रहा है साथियों सरकार चाहे केंद्र की हो या फिर योगी जी की अगवाई वाली यूपी की सरकार हमारा एक ही मंत्र है सबका साथ सबका विकास इसको सुनिश्चित करने के लिए दिन राध हम लगे हुए है यहां राय बरेली में भी आठ लाख लोगों के बैंक खाते खोले गए है पौने दो लाख मैलाओं को मुप्त गैस कनेक्शन दिया गया है लगबग 55,000 गरों को मुप्त बिजली कनेक्शन देकर रोशन किया गया है आप सभी का अबुत पुर्व सयोग सरकार के प्रयोसों को सक्ति दे रहा है आपके सयोग की ये शक्ति है कि सामान्य से सामान्य मान की जीवन में सकारात्मक परिवर्तन लाने में हम सभल हो पा रहे हैं आने वाले समय में सरोकार और सयोग की इस भावना को हम और मजबुत करना है मिलकर के करना है राय बरेली समयत पूरे उत्तर प्रदेश के तेज विकास के लिए हर स्तर पर हमें मिलकर आगे बढ़ना है इसी विश्वास के साथ एक बार फिर तमाम विकास परियोजनाओं के लिए आप सभी को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ आप यहाँ भारी संख्या में हमें आशिरवाद देने पहुँचे इसके लिए भी मैं आप सब का रज़ेश से धन्यवाद करता हूँ मेरे साथ जोर से बोलिये भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद